और बाकी सारी जानकारी पर बात करेंगे। तो पहली बात तो यह है, उस आरटीआई में पूछा गया था कि यह भी क्वेश्चन है कि फॉर्म कब आएंगे, तो ये क्लैरिटी भी एसएससी ने, सॉरी दिल्ली पुलिस ने कर दी है कि सितंबर में, सितंबर में एसएससी का देखिए अभी जो कैलेंडर है उसमें जून तक की अपडेट है। एसएससी का आपको पता हो दो कैलेंडर साल में आते हैं, एक जनवरी में आ जाता है या पिछले साल के दिसंबर में आ जाता है, और एक मई जून के आसपास या जुलाई तक भी जा सकता है, उसमें आए। तो दो बार साल में कैलेंडर अपडेट होता है। जरूरी नहीं है कि दो बार फिक्स है, तीन बार भी हो सकता है अगर अपडेशंस ज्यादा होंगे तो। तो ये अब दूसरा कैलेंडर होप करिए कि मई जून जुलाई जो भी है इन तीनों महीनों में से कोई से एक महीने में आ जाएगा एसएससी का। उसमें भर्ती आपको दिखाई देगी कि सितंबर में दिल्ली पुलिस की वैकेंसी सितंबर में क्या डेट होगी वो उस कैलेंडर के हिसाब से ही आपको पता चलेगा। तब तक अभी तक जो दिल्ली पुलिस ने एसएससी को दिया है वो सितंबर का दिया है, दिल्ली पुलिस ने अपना प्रपोजल दिया है। हो सकता है एसएससी के पास उसमें डेट ना हो, वो थोड़ा सा आगे पीछे इसको कर दे। ये मत पकड़ना कि सर आपने सितंबर बोला था और ये तो अक्टूबर में कराया जा रहा है। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, सारी बातें तथ्यों के आधार पर कर रहा हूं जो दिल्ली पुलिस ने दिए हैं। चलिए, वैकेंसी कितनी होंगी? तो बच्चों वैकेंसी भी क्लियर कर दी है। जो पहले चौसठ सौ वगैरह थी, बहुत पुरानी अपडेट थी, एक डेढ़ साल पहले। अब जो वैकेंसीज क्लियर की है, लेटेस्ट अपडेट आया, पिछहत्तर सौ प्लस वैकेंसीज आपके लिए क्लियर हो चुकी हैं। और ये हमेशा रोल रहा है दिल्ली पुलिस में कि भैया दो अनुपात एक के अनुपात में ये वैकेंसीज आती हैं, लड़के के लिए दो हिस्सा और एक हिस्सा लड़कियों के लिए, यानी इसके तीन हिस्से कर दोगे तो पच्चीस सौ पच्चीस सौ के बनेंगे, तो पांच हजार लड़के की और पच्चीस सौ लड़कियों की। ये एक रेशो होता है हमेशा तैंतीस परसेंट लड़कियों के लिए रिजर्व। ठीक है, चलिए, एग्जाम दिल्ली पुलिस कराएगी या एसएससी? तो एग्जाम एसएससी ही कराने जा रही है। दिल्ली पुलिस फिजिकल कराती है, मेडिकल कराती है। दो काम है, फिजिकल और मेडिकल, ये कौन कराता है? दिल्ली पुलिस कराती है। चलिए, एसएससी ने ऐसे क्यों फेंका था? अगर ये एसएससी ना फेंकती इसको वापस दिल्ली पुलिस के ऊपर, तो ये पिछहत्तर सौ वैकेंसी, क्योंकि अभी दो मार्च आया नहीं है, ये पिछहत्तर सौ वैकेंसी ही दो मार्च को आ रही होती। अब हो तो सकता है सितंबर आते आते ये थोड़ी और बढ़ जाए, पर और बढ़ने पे मुझे इसलिए भी शक है क्योंकि क्योंकि बच्चों दिल्ली पुलिस की क्षमता पिछहत्तर सौ से ज्यादा की एक साथ ट्रेनिंग कराने की नहीं है, तो इसको और बढ़ना मुश्किल ही लगता है। चलिए, तो ये बात भी क्लियर है। तो पिछहत्तर सौ आप मान लीजिए ये वैकेंसीज आने वाली हैं, इससे बढ़ने के चांसेस बहुत ही कम है, यानी ना के बराबर है। चलो, <clears throat> तो कराएगी कौन? एसएससी कराएगी एग्जाम, सौ प्रतिशत एसएससी ही कराएगी, क्योंकि इनकी कोई अपनी तैयारी नहीं है।